दोस्तों, इंडिया और पाकिस्तान दोनों टीमें Asia cup 2023 के सुपर फोर में पहुंच चुकी हैं और एक बार फिर इंडिया बनाम पाकिस्तान के बीच Asia cup 2023 में मुकाबला खेला जाएगा। तो ऐसे में Asia cup 2023 में इंडिया बनाम पाकिस्तान के बीच कौन सी तारीख का सुपर फोर का मुकाबला खेला जाएगा, वही ये मैच भारतीय समय अनुसार कितने बजे से स्टार्ट होगा, कौन से वेन्यू पर मुकाबला रहने वाला है, वही सुपर फोर में दोनों टीमों का स्क्वाड क्या रहेगा, मैं इस वीडियो में आपको सारी जानकारी जो है देने वाला। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे तो दोस्तों क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आइए चलो जो है वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं दोनों टीमों के स्क्वाड की। तो टीम इंडिया के जो केएल राहुल थे वो अब पूरी तरह से सुपर फोर में खेलने के लिए अवेलेबल हो चुके हैं, जो कि स्टार्टिंग के दो मुकाबले नहीं खेल पाए थे। तो ऐसे में इंडिया का जो स्क्वाड है, रोहित शर्मा कप्तान, विराट कोहली, शुभमन गिल, श्रेयस अय्यर, केएल राहुल, सूर्यकुमार यादव, तिलक वर्मा, ईशान किशन, हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल, शार्दुल ठाकुर, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज, कुलदीप यादव और जो है प्रसिद्ध कृष्णा। बात करते हैं पाकिस्तान के स्क्वाड की, तो अब्दुल्ला शफीक, फखर जमान, इमामुल हक, मोहम्मद रिजवान, मोहम्मद हारिस, बाबर आजम कप्तान, सलमान अली आगा, इफ्तिखार अहमद, तैयब ताहिर, शादाब खान, मोहम्मद नवाज, उस्मा मीर, हारिस रऊफ, मोहम्मद वसीम, नसीम शाह, शाहीन शाह अफरीदी और फ़हीम अशरफ। तो ये रहा दोनों टीमों का फुल स्क्वाड जो सुपर फोर में Asia cup 2023 के रहने वाला है। और अब बात करते हैं हम डेट, Timings एंड Venue की। तो इंडिया बनाम पाकिस्तान के बीच सुपर फोर का मुकाबला जो रहने वाला है 10 सितंबर को खेला जाएगा और यह मुकाबला आर प्रेमदास स्टेडियम कोलंबो में खेला जाएगा। भारतीय समय अनुसार यह मैच दोपहर को तीन बजे से स्टार्ट होगा। वहीं अगर बारिश होती है 10 सितंबर को तो ये रिजर्व डे रखा गया और 11 सितंबर को मुकाबला खेला जाएगा। Asia cup 2023 का पहला मुकाबला इंडिया बनाम पाकिस्तान के बीच जो खेला गया था उसमें रिजर्व डे रखा नहीं गया था। इंडिया ने पहले बैटिंग किया और दूसरी पारी आने पर तब तक बारिश स्टार्ट होगी और बारिश के चलते पूरी तरह से मैच रद्द हो गया था। तो एक बार फिर सुपर फोर का मुकाबला इंडिया बनाम पाकिस्तान के बीच खेला जाएगा। तो आपको क्या लगता है इस सुपर फोर के मुकाबले में कौन सी टीम जीतेगी, comment करके जरूर बताएं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.